Hello everyone, good morning all of you and welcome to free knowledge. दोस्तों आज फर्स्ट अप्रैल और आज के इस वीडियो में हम फर्स्ट अप्रैल से रिलेटेड करंट अफेयर्स के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। और last day I was so busy, so मैं बिजी था उसलिए कुछ मतलब ऐसे कंटेंट्स नहीं बना पाया। तो मैं आज सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आया हूँ और आज इस क्वेश्चंस को देखना और इसको भी नोट बना सकते हो आप, क्योंकि मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आता हूँ। और देखने के बाद लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना अपने दोस्तों से, ठीक है। तो चलो सबसे पहले देखते हैं आज का थॉट ऑफ द डे क्या है। क्यों चिल्लाते हो शिकायतें को खुदा के आगे, वो आवाज़ की नहीं कोशिश का कोशिश को सुनता है, ठीक है। इसमें क्या बोल रहा है, हम बोलते हैं ना यार मेरा नसीब में नहीं है, मैं क्या करूँगा, उसका था वो हो गया। और कोई ऐसे भी बोलते हैं ये पढ़ा लिखा में इतना तेज़ नहीं था लेकिन उसका नौकरी हो गया, ऐसे नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि तेज़ नहीं था लेकिन तेज़ बन गया है, कैसे, मेहनत करके। उसलिए हमको स्ट्रगल करना है, मेहनत ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब हद पार कर देना है मेहनत करके, ठीक है। तो उससे भगवान के आगे चिल्लाने से कुछ नहीं होगा, मेहनत भी करना पड़ेगा फिर भी प्रे भी करना पड़ेगा, तभी जाके सक्सेस मिल सकता है, ठीक है। तो चलो the first question is which country's volcano Mount Merapi volcano has exploded recently. कौन सा देश का जो ज्वालामुखी बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, ये कौन सा देश का ज्वालामुखी है जो कि अभी एक्सप्लोड हो गया है, मतलब बाहर निकल गया है, जिसमें हमारा बहुत सारे नुकसान होता है, ठीक है, वो है Indonesia. Answer is option C. ये क्या है देखते हैं। अभी मैं कुछ दिन पहले आपको यही चीज़ बोला था, जो संगे ज्वालामुखी था इंडोनेशिया से ही, तो ये क्या हुआ था, मतलब एक्सप्लोड हो गया था, जिसमें कि बहुत सारे नुकसान हुआ था। तो अभी आपको ये पता होना चाहिए कि ज्वालामुखी कैसे मतलब हमारे लिए नुकसानदायक होता है और वो कैसे एक्सप्लोड होता है। ये जो हमारा सबसे मेल्टेस्ट चीज़ है और जो कि हमारा अंडर आवर अर्थ है, उसके नीचे जितना भी गर्म चीज़ है ना, वो सब क्या होता है, जो हमारा पहाड़ जैसे होता है उसमें से वो एक्सप्लोड होता है और इतने तेज़ी से जाता है कि आसमान में चला जाता है, ठीक है। और वो इतना गर्म चीज़ है और ऊपर क्या होता है, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर और जो हमारा एनवायरनमेंटल से एबव चले जाता है, उधर क्या होता है वो चीज़ धीरे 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 ठंडा हो जाता है। जैसे हमारा बादल जैसे है ना, वो ठंडा होने के बाद क्या होता है, छोटा छोटा वाटर पार्टिकल्स में होते हैं, वो बारिश में कन्वर्ट होके हमारा बारिश होता है। सिमिलरली ये जो गर्म चीज़ है उधर कोल्ड हो जाता है धीरे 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 एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, ठीक है। तो उसके बारे में जो बारिश होता है ना, वो सबसे नुकसानदायक होता है, ठीक है, ये है। तो अभी देखते हैं इंडोनेशिया के में क्या हुआ ये सब। इंडोनेशिया का कैपिटल क्या है, जकार्ता है, ठीक है। और आपको ये चीज़ बता देता हूँ मैं, ज्वालामुखी कितने टाइप्स का है, मैं लास्ट वीडियो में बताया था और आप लास्ट वीडियो भी देख सकते हैं इसके रिगार्डिंग जो है। तो ज्वालामुखी ये है तीन टाइप का है, एक हो गया एक हो गया क्या सबसे मेन है सक्रिय, मतलब जो एक्टिव है, सक्रिय ज्वालामुखी। इसमें क्या है, ये होता रहता है कुछ दिन बाद, मतलब आज हो गया फिर हो गया एक महीने बाद, फिर दो साल तक नहीं हुआ, फिर हो गया दो साल बाद। ये मतलब एक्टिव मतलब समझ गए होंगे आप, एक्टिव मतलब कभी भी हो सकता है ये, ठीक है, ये कभी भी हो सकता है। और फ्यूचर में ऐसे कोई गारंटी नहीं कि कल हुआ आज नहीं हुआ ऐसे। तो ये अभी मैं कुछ दिन पहले मेरा लास्ट वीडियो में मैं एक्सप्लेन किया था, ये संघीय ज्वालामुखी था, ठीक है, संघीय ज्वालामुखी बताया था आपको, संघीय ज्वालामुखी जो कि अभी क्या हुआ था, एक्सप्लोड हुआ था, ठीक है। और हमारे इंडिया में अभी एक ही ज्वालामुखी है जो कि सक्रिय है, वो क्या है, बेरन आइलैंड, ठीक है, बेरन आइलैंड, ठीक है, बेरन आइलैंड, ठीक है। वो कहाँ है, अंडमान निकोबार आइलैंड में, ठीक है, अंडमान निकोबार में वो है सक्रिय ज्वालामुखी। तो total number of active volcanoes कितना है हमारा अभी वर्ल्ड में, वो टोटल है कितना, पाँच सौ। आपको ये चीज़ याद रखना है, ये कंपलसरी है क्योंकि ये पर्टिकुलर चीज़ है ना, आपको ये याद रखना ही चाहिए। और दूसरा चीज़ क्या है, दूसरा है सुसुप्त, ठीक है, वो है सुसुप्त ज्वालामुखी। ये क्या है, ये अभी मतलब आज तक कभी हुआ नहीं है, ये ज्वालामुखी का टाइप जो है आज तक कभी हुआ नहीं, लेकिन हो सकता है। मट it has no particularity, ठीक है, इसमें कोई मतलब नहीं कि कल नहीं होगा परसों नहीं होगा, हो सकता है फिर परसों हो जाएगा। मतलब ये ऐसी चीज़ है कि there is no particular time and मतलब फ्यूचर में ऐसे कुछ भी नहीं है कि नहीं होगा, ठीक है, उसलिए इसको बोलते हैं सुसुप्त, मतलब ये सुप्त अवस्था में है, मतलब ये सोए हुए जैसे रहा है, कभी भी एक्सप्लोड हो सकता है, ठीक है, ये है सुसुप्त ज्वालामुखी, ठीक है। और ये क्या है, मैं आपको लास्ट वीडियो में बताया था, ये है फुजियामा। फुजियामा ये कहाँ है, ये है जापान में, ये हो गया फुजियामा। और और लास्ट वन कौन सा है, मृत है। मृत मतलब आपको पता चल गया होगा जो मर गया है, मतलब नो एक्शन। ये क्या है, ये कभी हुआ था ना हो रहा है ना फ्यूचर में कभी होने वाला है, ये हो गया मृत ज्वालामुखी, ठीक है। ये कौन सा है, ये है किलिमंजारो। मतलब अभी जो हमारा इंडिया का एक सात साल का लड़का ने वो पहुंचा था किलिमंजारो, आपको पता होगा, मैं वीडियो में ये चीज़ कवर किया हूँ, please see the last video, okay. ये है, ये कहाँ है किलिमंजारो, अफ्रीका में, ठीक है। और एक कौन सा है, और एक पोपा है, और एक क्या है, पोपा, ये कहाँ है, म्यांमार में, ठीक है, ये है म्यांमार में। आप ये चीज़ को नोट कर लेना, क्योंकि आपको मैं ये चीज़ डिस्क्राइब करने का मतलब ये है, कोई भी पता है कि हाँ ये न्यूज़ में पढ़ लिया, ये मेरा भी वोल्कानो कहाँ एक्सप्लोर होता है, इंडोनेशिया में, लेकिन आपको कोई पूछेगा वोल्कानो क्या होता है, how many types of volcano is there, और क्या क्या होता है, वो कैसे फिर होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
और अभी हमारा इंडिया और इंडोनेशिया के ऊपर डिस्कशन करें तो इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में एक एक्सरसाइज होता है, वो क्या होता है? गरुड़ शक्ति, ठीक है। इंडिया और इंडोनेशिया गरुड़ शक्ति एक एक्सरसाइज होता है, मिलिट्री एक्सरसाइज। और सिर्फ गरुड़ होता है वो इंडिया एंड फ्रांस, ठीक है। आप इस चीज़ को ध्यान में रखना। The next one is recently Prime Minister Narendra Modi has made a new edition of which of his books available. आपने कुछ दिन पहले ये इसका आया था, ये सिर्फ अपडेट वर्जन आया है, ठीक है। ये कोई मतलब नया बुक्स नहीं है, ये अपडेट वर्जन आया है इसका। ये कौन सा है? ये है एग्जाम वॉरियर, ठीक है। Answer is option D, exam warrior. ये चीज़ पहले से भी आया था। एग्जाम वॉरियर किस लिए आया है और कौन लाया है, ये चीज़ देखते हैं। ये है हमारा ऑनरेबल चीफ, हम प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कौन है? श्री नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। इन्होंने इसको रिवाइज किए, मतलब एडिशन, न्यू एडिशन किए है। ये किस लिए लाया? एग्जाम, एग्जाम वॉरियर मतलब आपको पता है कि मतलब परीक्षा योद्धा, मतलब जो लड़ने वाले हैं किसके साथ? एग्जाम के साथ। तो वो क्या है, हमको एग्जाम है तो एक टेंशन में, स्ट्रेस में आ जाते हैं कि एग्जाम है क्या होगा पता नहीं, मेरा प्रिपरेशन सही नहीं है। There are a lot of problems, real problems भी होता है और कुछ स्ट्रेस भी हो जाता है कि पहले से कि एग्जाम में नौकरी करने का भी चाहते और इधर टेंशन भी है कि एग्जाम के लिए। तो ये चीज़ को स्ट्रेस मतलब रिड्यूस करने के लिए, तो इसको किस लिए, to reduce stress before exam, ठीक है, स्ट्रेस या प्रेशर बिफोर एग्जाम, ठीक है। ये किसके लिए? ये फॉर पेरेंट्स के लिए भी है, टीचर के लिए भी है, स्टूडेंट्स के लिए भी, सबके लिए ये चीज़ है, ठीक है, फॉर ऑल। ये किसके द्वारा हुआ है? Prime minister Narendra Modi. Books का नाम क्या है? एग्जाम वॉरियर, ठीक है। Answer is option D. Which state is going to become the state with maximum international airports? India में इनसे कौन सा राज्य है जो कि सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स होने वाला पहला राज्य बन गया? तो वो है answer is option A, Uttar Pradesh, ठीक है। Uttar Pradesh total number of international airports, हम इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। टोटल नंबर कितना है? पाँच है। और अभी कोई पूछेगा और आपको इंडिया में total number of international airports कितना है, तो वो है कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट इन इंडिया ये कितना है? थर्टी फोर है, ठीक है। टोटल नंबर कितना है? थर्टी फोर। उसमें से यूपी में कितना है? यूपी में पाँच है। और कर्नाटक एंड तमिलनाडु, कर्नाटक एंड तमिलनाडु में कितना हो गया? इसमें चार चार है, ठीक है। कर्नाटक एंड तमिलनाडु में चार चार है। और तो अभी यूपी हो गया पहला राज्य जो कि पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। और अभी डिस्कशन अगर यूपी के बारे में करेंगे तो यूपी यूपी का लखनऊ है कैपिटल, और योगी आदित्यनाथ है हमारा क्या चीफ मिनिस्टर ऑफ यूपी, जो कि बीजेपी से बिलोंग्स करते हैं। और Anandiben Patel governor of UP है, जो कि एडिशनल गवर्नर का चार्ज भी संभाल रहे हैं एमपी का, मध्य प्रदेश का, ठीक है, आनंदीबेन पटेल। और यूपी के राज्यसभा से कितने सीट आते हैं? राज्यसभा से आते हैं थर्टी वन एंड लोकसभा से आते हैं अस्सी, क्योंकि इंडिया का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली अगर कहीं पे है तो यूपी में, और सबसे बड़ा स्टेट भी है पॉपुलेशन वाइज देखेंगे तो यूपी है, ठीक है। और आप ये देखना है यूपी कोरोना के टाइम बहुत इनिशिएटिव हुआ था फॉर अगेंस्ट कोरोना। ये क्या क्या है, India first dog memorial park, जो डॉग मेमोरियल पार्क कहाँ है इंडिया का सबसे पहला वो है यूपी में। और हेल्थ एटीएम था, हेल्थ एटीएम और मास्क एटीएम भी था यूपी में। और one district one product by chief minister of UP, one district one product. ये क्या है, हमको ग्लोबली चारों तरफ पहचान लाने के लिए कि एक डिस्ट्रिक्ट में एक हम ऐसे पका हुए, जैसे काला नमक राइस था, ऐसे बहुत सारे जो थी था, ठीक है। और एलिफेंट हॉस्पिटल जो है, एलिफेंट हॉस्पिटल यूपी में सब पहला एलिफेंट मथुरा में है। और इंडिया का सबसे पहला ट्रांसजेंडर पार्क, ट्रांसजेंडर पार्क है, ठीक है, ट्रांसजेंडर पार्क है यूपी में, ठीक है। These are all regarding UP. The next one is recently which train has been announced to connect Dhaka in Bangladesh and Jalpaiguri in West Bengal. ये कौन सा हो गया, ये हो गया मिताली एक्सप्रेस, ठीक है। मिताली एक्सप्रेस क्या कर रहा है, Mitali express Dhaka to Dhaka, ये बांग्लादेश का कैपिटल है, टू न्यू जलपाईगुड़ी, ठीक है। न्यू जलपाईगुड़ी कहाँ है, ये वेस्ट बंगाल में। इसको कनेक्ट करने वाला तो दूसरा ट्रेन बन गया, मतलब पहले भी है। मैत्री एक्सप्रेस क्या है, मैत्री एक्सप्रेस है ढाका टू कोलकाता, ढाका टू कोलकाता, ये हो गया मैत्री एक्सप्रेस। और बंधन एक्सप्रेस भी है इसमें। बंधन एक्सप्रेस कहाँ है, ये कहाँ है, बंधन एक्सप्रेस है, ठीक है। ये खेलना टू कोलकाता है, ठीक है। ये हो गया बंधन एक्सप्रेस। तो these are regarding हमारा एक्सप्रेस जो जो है, ये जो मिथिला एक्सप्रेस है कब इनॉग्रेशन किए थे, इनॉग्रेशन किए थे कि उनका जो फिफ्टी एनिवर्सरी हुआ था, इंडिपेंडेंस एनिवर्सरी, जो हमारा ट्वेंटी सिक्स मार्च को उनका इंडिपेंडेंस डे हुआ था, बांग्लादेश का, तो पीएम नरेंद्र मोदी उनका चीफ ऑफ गेस्ट थे, ठीक है, गेस्ट ऑफ ऑनर जो थे तो उसमें गए थे। और उनका जो प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना, शेख हसीना और हमारा प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी दोनों मिलके इसको इनाग्रेटेड किए थे जॉइंटली, ठीक है। ये है मिथिला एक्सप्रेस। तो डिस्कशन करेंगे अगर इसके बारे में, बांग्लादेश, बांग्लादेश के बारे में। बांग्लादेश हमारा पड़ोस में, बांग्लादेश का पहले रिफॉर्म कैसे हुआ था, आफ्टर इंडिया एंड पाकिस्तान का जब युद्ध हुआ था 1971 में, 1971 में, तो इसमें क्या है, जो मुसलमान और हिंदू कुछ थे वो मतलब डर के और ऐसे ही थोड़ा सा साइड होके वो दूसरा स्टेट बन गए थे, मतलब प्रोविंस ऑफ स्टेट जो बन गए थे उसमें बन गया था बांग्लादेश, ठीक है। इसमें मैक्सिमम 90% अबव है, इसमें क्या है, मुस्लिम ने, ठीक है। बांग्लादेश का 1971 में जो रिफॉर्म हुए थे इसमें उनका जो सॉरी कैपिटल क्या है, कैपिटल है ढाका है। प्राइम मिनिस्टर कौन है, शेख हसीना। और इनका करेंसी क्या है, इनका करेंसी टाका है। और इनके अभी जो हमारा प्राइम मिनिस्टर, इनका प्राइम मिनिस्टर 5 एमओयू बात किए, एमओयू के ऊपर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में बात की, क्या क्या है, जैसे स्पोर्ट्स में, ट्रेडिंग में और हमारा नेशनल इकोनॉमी के ऊपर, ऐसे 5 चीज़ में एमओयू में बात की है, ठीक है, साइन किए हमारा दोनों पीएम। और जो 50 ईयर इनाग्रेशन किए थे इसके ऊपर चीफ ऑफ गेस्ट गए थे, ये आप याद रखना। और जो इंडिया और बांग्लादेश एक मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं उसका नाम क्या है, संप्रति एक्सरसाइज, ठीक है, Sampriti exercise, Indian military and Bangladesh military, ठीक है। और अभी बांग्लादेश फर्स्ट कंट्री था जो कि हमारा मतलब उन उनके लिए पहली बार हमारे इंडिया में आके आरडी परेड में उन लोग भाग लिए थे, ठीक है। और दूसरा चीज़ आपको सबसे मेन चीज़ याद रखना, हमारे इंडिया में जो गंगा कहते तो वो उसको कहाँ क्या बोलते बांग्लादेश में, उसको बोलते हैं कि पद्मा। और पद्मा प्लस हमारा यमुना नदी उधर जाके मिलता है यमुना, ये दोनों जब मिल जाए तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं मेघना है, ठीक है, क्या बोलते हैं, मेघना। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, हमारे इंडिया में जो गंगा है उधर जाके पद्मा बोलते हैं, और हमारा जैसे गंगा यमुना मिलते तो हमारे इधर बोलते जैसे प्रयागराज में, तो उनका सेम है, पद्मा और यमुना दोनों मिलते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, मेघना बोलते हैं, ठीक है। The next one is who has recently won the international ranger award. International ranger award कौन जीता है? ये answer is option A, Mahendra Giri. Mahendra Giri ये कहाँ से बिलोंग करते? ये एक पुलिस अफसर है, पुलिस अफसर है जो कि उत्तराखंड से बिलोंग्स करते हैं, ठीक है, उत्तराखंड से बिलोंग्स करते।
तो इसके ऊपर हम थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। हेमंत कुमार, हेमंत कुमार कौन है? Scientist of the year award मिला था इनको, साइंटिस्ट ऑफ द ईयर। ये कौन दिया था? डीआरडीओ। और के के शैलजा जो कि केरला का हेल्थ मिनिस्टर है, ठीक है, केरला का हेल्थ मिनिस्टर है, इनको यूएन जो United Nations award for against Covid nineteen के ऊपर जो हम ये कैंपेन्स चलाए थे, कुछ इनिशिएटिव हुए थे इसके लिए। और Sasmita Lenka N forest officer of Odisha, जिन्होंने कि अभी मतलब हमारा एशिया का पर्यावरण, पर्यावरण के क्षेत्र में एक एशिया का सबसे बड़ा जो अवार्ड था उनको मिला था, ठीक है, ए ट्रिपल ई में जो था। This all about this questions. और ये आपको हाँ ये चीज़ पता होना चाहिए कि जो इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड क्या होता है और किस लिए मिला था, ठीक है। ये है उत्तराखंड, उत्तराखंड का राजाजी टाइगर रिजर्व। उत्तराखंड में क्या है? राजाजी टाइगर रिजर्व है, उसमें एक रेंज अधिकारी है महेंद्र गिरी, ठीक है। जो महेंद्र गिरी इनको ये इसलिए मिला कि फॉर कंजर्व क्या है, कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट है, ठीक है। मेन चीज़ क्या है? कंजर्वेशन फॉरेस्ट। और ये एशिया का पहला आदमी बन गए, ये पहला मतलब the first, he is the first person to take this award, ठीक है। इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड अख्तियार करने वाला एशिया का सब पहला बन गए ये, first person to receive. The next one is which armed force has decided to appoint retired Ladakhi dogs as therapy dogs. ये कौन सा मतलब फोर्स ने ये चीज़ की है, तो जो कि जो लड़ाकू डॉग्स थे रिटायर्ड हो गए थे उनको थेरेपी डॉग्स के ऊपर मतलब फिर अपॉइंटमेंट मिल गया। ये कौन है? ITBP। The answer is option A, ITBP। ITBP ITBP और थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। आईटीबीपी क्या है? इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस, ठीक है। आईटीबीपी, आईटीबीपी का जो DG director general of ITBP जो है कौन है? एस एस देसवाल। मैं ये लास्ट बार ये सब कवर किया था, ठीक है। एस एस देसवाल है DG director general of ITBP, ठीक है। और आईटीबीपी का जो मोटो क्या है, मोटो क्या है आईटीबीपी का? आईटीबीपी का मोटो ये है शौर्य दृढ़ता, शौर्य दृढ़ता और क्या है? कर्मनिष्ठा, ठीक है।
शौर्य दृढ़ता कर्मनिष्ठा, ये क्या है, आईडीपी का मोटो है, ठीक है। The next one is which is India's first state to have two green energy efficient towns. आपको एक क्वेश्चन से पहले समझना चाहिए कि ग्रीन एनर्जी क्या होता है, सबसे मेन चीज़ है। अभी सोलर एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, similarly green energy. Green energy क्या है, विदाउट एनी पॉल्यूशन, जो कि हमारा क्लाइमेट चेंज में बहुत मतलब बहुत हेल्पफुल है, ठीक है, वो है ग्रीन एनर्जी, ठीक है। लाइक हम जैसे बोल दिए सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी मध्य एक टाइप का वो हो गया, ठीक है, ये भी एक। तो ये कौन सा टाउन, मतलब दो टाउन बन गया हमारा, तो ये है answer is option C Bihar. Bihar का जो दो टाउन है वो दो टाउन अभी इंडिया का सबसे पहला इसके ऊपर इनिशिएटिव है कि क्या है बिहार का द टू टाउन्स क्या क्या है, एक है राजगीर और बोधगया, ठीक है, क्या है राजगीर है और बोध गया है, ठीक है, ये दो टाउन है इंडिया का। ये क्या है, ये जो हमारा सोलर एनर्जी है, इन लोग सोलर एनर्जी को ले लेंगे, ठीक है, मतलब सोलर एनर्जी क्रिएट करेंगे कैसे, ये जो मतलब through of its kind of renewable energy project, ठीक है, जो आ, मतलब एक प्रोजेक्ट बनाया है कि रेन्यूअल रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट, ये कौन सा महीन मतलब ईयर में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक जो बनाया हुआ है ना, ये ये क्या होगा, मतलब ये ग्रीन एनर्जी डेवलपमेंट करेंगे और सप्लाई भी करेंगे। कैसे करेंगे, सोलर एनर्जी से। तो वो कैसे, तो इसका एक मतलब डेवलप कहाँ से करेंगे, ये solar energy corporation of India जो है, solar energy corporation of India, ठीक है, ये है मतलब सेकी, ये क्या है, ये करेगा, डेवलप भी करेगा और सप्लाई भी करेगा। ये प्रोजेक्ट क्या है, ये प्रोजेक्ट लागू करने के लिए बिहार सरकार ने मतलब लखीसराय और भागलपुर में जो हमारा 500 मेगावाट की सोलर एनर्जी प्लांट है ना, वो बनाएगा पहले, ठीक है, 500 मेगा मेगावाट का सोलर एनर्जी जो प्लांट है वो बनाएगा कहाँ, जो भागलपुर और लखीसराय में, ये उसका प्लांट बनाएगा पहले, ठीक है। और बाद में ये जब डाउन हो जाएगा, ये डाउन होने के बाद पहले होगा क्या है, मतलब सप्लाई जो हमारा होगा, पहला सप्लाई ये होगा कि राजगीर और बोधगया, ये बोधगया राजगीर हो गया। उसके बाद वो कहाँ कहाँ मतलब गवर्नमेंट का प्लान के हिसाब से हाई कोर्ट में होगा सबसे पहले, देन मतलब ये दोनों होने के बाद और the government house मैं sorry the governor house, the governor house उधर भी क्या है ये सप्लाई किया जाएगा। और म्यूजियम भी जो है मतलब वो स्टेट म्यूजियम जो है, ये सब जगह में क्या है ग्रीन एनर्जी को सप्लाई किया जाएगा।
तो अभी देखते हैं solar energy corporation of India, ठीक है। ये हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, इसका हेडक्वार्टर है। और अभी हमारा जो M D and chairman, managing director जो है और चेयरमैन कौन है? ये है जितेंद्र नाथ, जितेंद्र नाथ स्वाई, ठीक है, इसका जो एम डी एंड चेयरमैन है। और अभी डिस्कशन करते हैं हम बिहार के बारे में। बिहार, बिहार का कैपिटल क्या है? पटना। और चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार। और गवर्नर कौन है? गवर्नर है फगू सिंह चौहान, ठीक है। आपको ये चीज़ को याद रखना है। और बिहार के द्वारा बहुत सारे हुआ है, जैसे नॉर्थ ईस्ट का, नॉर्थ ईस्ट में सबसे पहले ग्लास ब्रिज बनाया गया है, ग्लास ब्रिज, ये सब बहुत सारे मतलब कंपाइंस बनाया हुआ है। The next one is Utkal Diwas is celebrated on which date. Utkal Diwas मतलब उत्कल किसका नाम है आपको पता होना चाहिए। उत्कल पहले किसका नाम था? उड़ीसा का नाम था, ठीक है, उड़ीसा का नाम उत्कल था। तो उड़ीसा दिवस कब मनाया जाता है? ये फर्स्ट अप्रैल। सबसे पहले कब मनाया गया था? फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1936 को उड़ीसा डे मनाया गया था, ठीक है। उड़ीसा डे किस लिए मनाया गया था? तो आपको पता होना चाहिए जो इंडिया का सबसे रेवोल्यूशन रेवोल्यूशन हुआ था अगेंस्ट ब्रिटिश, ये हुआ था 1870। और द नेक्स्ट वन भी कब हुआ था फिर 1857, ये हुआ था बाई उड़ीसा, मतलब अंग्रेज के विरुद्ध में जो हमारा वॉरियर वार हुआ था, तो सबसे पहले रेवोल्यूशन हुआ था कहाँ? उड़ीसा में, ठीक है। इसके लिए बहुत सारे मतलब इसका बहुत हिस्ट्री है। एंड आप लोग क्या करना, यूट्यूब में जाना और कंप्लीटली नॉलेज अबाउट उड़ीसा, ठीक है, क्या सर्च करना है? Complete knowledge, complete knowledge about Odisha search करना है। सबसे पहले मेरे मतलब मेरा वीडियो आएगा, मैं एक वीडियो बनाया हूँ बाई free knowledge, नहीं तो सर्च कर सकते, तो वो सबसे मेरा वीडियो है, तो आप उस चीज़ को देखना। मैं कम्प्लीटली उसके ऊपर बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया हूँ, ठीक है। वो वार के बारे में, रिवोल्यूशन कैसे हुआ था, उसमें कौन कौन फ्रीडम फाइटर्स थे, I I have study very well this one, ठीक है। तो वो टीचिंग क्लास को देख लेना अच्छे से, complete knowledge about free knowledge उसका। तो ये क्या है, फर्स्ट इस April, first of April 1936 को उड़ीसा मतलब स्वाधीन हो गया था, ठीक है। So first of April is known as Utkal Diwas. तो उड़ीसा के बारे में, उड़ीसा का चीफ मिनिस्टर कौन है? श्री नवीन पटनायक। और पेटा अवार्ड से एनिमल टू हीरो वो अवार्ड मिला था उनको किस लिए, जो कोरोना टाइम में जानवरों को खिलाने के लिए दिए थे, एक बजट था उनका। इसे उड़ीसा के बारे में बहुत सारे चीज़ें, अभी इंडिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम, ऐसे बहुत सारी चीज़ें। Okay, the next one is last time में होमवर्क दिया था दोस्त, वो था which country test fired nuclear capable ballistic missiles Shaheen है, ठीक है। ये क्या है? शाहीन है जो बैलिस्टिक मिसाइल है, मैं आपको पहले बोला था क्या क्या बैलिस्ट, मैं आपको लास्ट वीडियो में बताया था बैलिस्टिक मिसाइल क्या है, एंटी बैलिस्टिक मिसाइल क्या है और क्रूज मिसाइल क्या है, ठीक है। आपने इस चीज़ को देखना है, मेरे लास्ट वीडियो में ये चीज़ बताया उसलिए आज नहीं बता रहा हूँ, फिर I will explain next time. तो आपने मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है कि बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है, एंटी बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल तीनों क्या क्या है, इसका डिफरेंस क्या है, मेरे को बताना है, ठीक है। तो ये कौन सा कंट्री है, पाकिस्तान, ठीक है। पाकिस्तान ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर्ड, पाकिस्तान ने successfully test fire nuclear capable ballistic missile, ठीक है। ये कब हुआ था, 26 मार्च को सक्सेसफुली टेस्ट फायर कर दिया। ये क्या है, साइन वन ए। तो मैं आपको लास्ट वीडियो में बताया था साइन ए, साइन ये बैलिस्टिक मिसाइल यूज़ किया था, लेकिन वन ए फिर इसका अपग्रेड वर्जन है, ठीक है। ये क्या है, सरफेस टू सरफेस है, क्या है, surface to surface ballistic missile, ठीक है। इसका रेंज क्या है, हाई रेंज है। ये क्या है, 900 किलोमीटर, क्या है, 900 किलोमीटर है, ठीक है। और इसमें मतलब अपग्रेड वर्जन है तो कुछ चीज़ भी अपग्रेड होगा। इसमें क्या क्या अपग्रेड है, इसमें अपग्रेड है कि advance navigation system, advance navigation system है इसमें। और बाय सिप्री, सिप्री क्या होता है, मैं लास्ट वीडियो में ये भी बताया था। सिप्री, आप इस चीज़ को जो एब्रीविएशन आता है उसको भी नोट करना है। क्या है, Stockholm International Peace Research Institute report जो है उसने ये बताया कि Pakistan was ranked tenth in the global list, ठीक है। कितने, टेंथ है वर्ल्ड वाइड। क्या है, किस लिए, मेजर इम्पोर्टर, मतलब बहुत सारे चीज़ खरीदता भी है, major importer of defence 2016 to 2020, ये 5 साल में, ठीक है, ये इसका रैंक है। तो अभी डिस्कशन करते हैं पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान, पाकिस्तान हमारा बगल में है। पाकिस्तान, पाकिस्तान का कैपिटल क्या है, इस्लामाबाद, और उसका प्राइम मिनिस्टर कौन है, इमरान खान। और पाकिस्तान का करेंसी क्या है, पाकिस्तानी रुपये, ठीक है। These are all about Pakistan. आज का ये होमवर्क है, World Piano Day is celebrated on which date, 31 March, 27 March, 29 March और 28 March. These are the four options and you have to pick the correct one, okay. और प्लीज़ गाइज, आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, अपने स्टडी फ्रेंड्स को शेयर करना और सब्सक्राइब करना है, ठीक है। और आप अगर सब्सक्राइब करते हैं तो मैं भी थोड़ा सा मोटिवेट होऊंगा और एनकरेज भी मेरे को लगेगा कि हाँ मेरा वीडियो कोई देख रहा है। और अगर आप कमेंट भी करेंगे तो अच्छा लगेगा और डाउट भी पूछ सकते हैं आप, और उसमें से मेरे को भी सीखने के लिए बहुत सारे चीज़ मिल जाएगा, क्योंकि मैं भी आपके जैसे एक जस्ट ए स्टूडेंट, ठीक है। तो एक स्टूडेंट के लिए इतना बहुत काफ़ी होता है, ठीक है। तो please like, share and subscribe my channel to get new notifications. और अपना स्टडी को कंटिन्यू रखना, जैसे आज का थॉट ऑफ द डे था इसी, इसी हिसाब से काम करना है, तो we will get success very easily, ठीक है। तो thank you for watching my video, thank you.